Hello friends, welcome to my channel pure food station. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी ब्रेड चीला सैंडविच, जो बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है और बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो। चीला सैंडविच बनाने के लिए हमें चाहिए एक बाउल बेसन, दो तीन चम्मच दही, दो प्याज, सौ ग्राम Paneer, एक शिमला मिर्च और एक शिमला मिर्च। आपके पास Paneer नहीं है तो आप बॉइल्ड आलू ले सकते हैं। मसालों में हमें चाहिए नमक, मिर्च, हल्दी, अजवाइन और कसूरी मेथी। और सैंडविच बनाने के लिए हमें ब्रेड चाहिए। सब्जियों को हमने काट लिया है और Paneer को मैश कर लिया है। अब एक बाउल लेंगे, उसमें हमें बेसन डालना है और दो चम्मच दही डालना है और इसको मिक्स करके पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देना है। ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स करना है और पाँच मिनट के लिए हमें इसको रखेंगे। ये देखिए, दही हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको हम पाँच मिनट के लिए रख देंगे। दही से क्या होता है कि चीला हमारा एकदम सॉफ्ट बनता है। ये देखिए, पाँच मिनट हो गए हैं। ये देखिए, इस तरह से हमारा बन जाएगा। अब हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और देखिए, इसी तरह चलाते हुए पेस्ट बनाना है। और देखिए, इस तरह हमारा पेस्ट बन के तैयार है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे, एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक और एक चम्मच हमें मिर्ची डालनी है, अजवाइन डालनी है एक चम्मच और डेढ़ चम्मच हमें कसूरी मेथी डालनी है। इसमें कसूरी मेथी का taste बहुत अच्छा आता है और अजवाइन पेट के लिए बहुत अच्छी होती है। कटा हुआ प्याज डालेंगे, कटा हुआ शिमला मिर्च और इसमें हम मैश किया हुआ Paneer डालेंगे, हरा धनिया और मिर्ची डालेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स करना है और इसमें मैश किया हुआ Paneer भी डाल देंगे और इसको अच्छे से हमें मिक्स करना है। ज़्यादा गाढ़ा पेस्ट ना हमें नहीं बनाना है, थोड़ा पतला करना है। अभी देखिए, अभी ये गाढ़ा पेस्ट है, हल्का सा पानी लगाएंगे, इसको थोड़ा पतला करेंगे। ऐसे घुमाते हुए हमें इसको एक पतला पेस्ट बनाना है, बिल्कुल पतला भी नहीं करना है। ये देखिए, इस तरह से हमें ये पेस्ट तैयार करना है। ये हमारा पेस्ट तैयार है। अब हम इसके चीले बनाएंगे। एक नॉन स्टिक तवा लेंगे, उसमें ऑयल लगाएंगे और हम अपना पेस्ट इसमें धीरे से डालेंगे और इसको राउंड शेप देंगे। ये देखिए, इस तरह से राउंड शेप देंगे। मीडियम फ्लेम पे हम ये बनाएँगे और 10-15 सेकंड के बाद हमें इसको चारों तरफ़ से पहले इसको इस तरह से निकालना है और फिर पलट कर हमको अच्छे से इसको प्रेस करते हुए बनाना है। ये देखिए, इस तरह से हमें एक दो बार हम इसको पलटेंगे और इसको प्रेस करते हुए ताकि अंदर से कच्चा ना रहे। ये देखिए, हमारा चीला बन के तैयार है। इसको उतार लेंगे। ऐसे ही हम दूसरा चीला बनाएँगे। इसको राउंड शेप देंगे और 10-15 सेकंड के बाद इसको हम चारों तरफ़ से तवे से छुड़ाते हुए पलटेंगे। ये देखिए, इस तरह से बनाना है और हमारे दोनों चीले बन के एकदम रेडी है। आप ऐसे भी इसको खा सकते हैं, केचप या चाय के साथ, चटनी के साथ। लेकिन हम सैंडविच बना रहे हैं तो हम ब्रेड पे लगाएँगे इसको। ब्रेड पे ऑयल या घी जो भी आप यूज़ करते हैं लगाकर उसके बीच में हमें चीला रखना है, फिर उसके ऊपर ब्रेड रखनी है और उस पर हमें देसी घी, मैंने देसी घी लगाया है, आपके पास जो भी ऑयल है वो आप लगा सकते हैं। इस तरह से प्रेस करते हुए इसको हम पलटेंगे। ये देखिए हमारा सैंडविच एकदम रेडी है। अब इसको हम बीच से कट कर लेंगे। अब देखिए हमारा सैंडविच इस तरह से बनेगा। एक और हम इसमें कट लगाएँगे। ये देखिए अब इसको हम प्लेटिंग करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमारा नाश्ता एकदम रेडी है। ये बहुत ही हेल्दी होता है और बच्चे बड़े इसको सभी पसंद करते हैं। एक बार आप ज़रूर बनाइए। ये देखिए अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो आप लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.